अस्सलाम व्यूअर्स, आज हम डिस्कस करेंगे Gilgit Baltistan Provincial Status इसका है। अगर हम इसको प्रोविंशियल स्टेटस देते हैं तो इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हो सकती हैं, इंटरनल और External Implications की। अभी हम इंटरनल और External Implications क्या हैं पाकिस्तान के लिए, और इसको हम देखेंगे आज की इसकी लीगल एंगल्स क्या हैं, क्या पाक, इसको Pakistan as a provincial status दे सकता है कि नहीं दे सकता। और इसके लिए सबसे पहले हमें हिस्ट्री को देखना पड़ेगा। History of Gilgit Baltistan, early history influence. अगर हम देखें कि अर्ली हिस्ट्री को के Gilgit Baltistan क्या शुरू से ही Kashmir का पार्ट है या फिर बाद में ये पार्ट इसका बना, क्योंकि अगर हम इसको इसकी डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस देखें या डिफरेंट बुक्स के इसके रेफरेंसेस को देखें तो देखा जाता है कि सबसे पहले वहाँ पे पटोला शाही जो डायनेस्टी थी वो आबाद थी। चाइनीज़ हिस्ट्री इसको बताती है। उसके बाद क्या हुआ कि जो पटोला शाही डायनेस्टी थी उसकी फाइट हुई टांग डायनेस्टी के साथ, और टांग डायनेस्टी भी चाइनीज़ डायनेस्टी थी, तो वहाँ पे उसके बाद टांग डायनेस्टी स्टैब्लिश हो गई। तो टांग डायनेस्टी ने क्या किया, उसने इंडिपेंडेंट प्रिंसिपैलिटीज़ बना दी, उसमें गिलगित, नागर, हुंजा, बल्तिस्तान और चित्राल, इन सारी एरियाज़ को अलहदा अलहदा करके ताकि इसको एडमिनिस्ट्रेटिवली अच्छे तरीके से कंट्रोल किया जा सके, और वहाँ के उन्होंने अपने अपने एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिए। तो ये इसकी अर्ली हिस्ट्री है जो हमें जो डिफरेंट जो पुरानी किताबें हैं उधर से हम इसकी रेफरेंस को कोट कर सकते हैं, जो कि चाइनीज़ हिस्ट्री हमें बताती है। उसके अलावा अगर हम बात करें कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री की, कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री में एडवेंट ऑफ Kashmir इन्फ्लुएंस, कि Kashmir का जो इन्फ्लुएंस है, जो कि कहा जाता है कि Gilgit Baltistan Kashmir का पार्ट है, इस बेस के ऊपर एट अ लार्जर एंड अगर इंडियंस को भी हम देखें बात करते हुए तो वो ग्रेटर Kashmir की बात करते हैं। ग्रेटर Kashmir में वो सबसे पहले बात करते हैं कि जीबी जो है वो पार्ट है Kashmir का, ठीक है। इस बेस के ऊपर वो कहते हैं जी कि आप जीबी को प्रोविंशियल स्टेटस नहीं दे सकते। तो अगर हम इसकी शुरू से देखें कि सबसे पहले सिकंदर शाह, जिसको शाह सिकंदर था, सॉरी इसका नाम, तो शाह सिकंदर ने अपने भाई गौहर मान के मुकाबले में डोगरा डायनेस्टी से हेल्प ली कि उसको आउस्ट किया जाए। उसके बाद डोगरा डायनेस्टी ने अपने एक जनरल को भेजा और उसके बाद गौहर मान को शिकस्त हुई और उसके बाद एक डोगरा डायनेस्टी वहाँ पे कायम हो गई।
उसके बाद कश्मीर, कश्मीरी कंट्रोल, Gilgit Baltistan के ऊपर कश्मीरी कंट्रोल कैसे आया, इसकी हम बात करते हैं। 1860s तक, by 1860s whole GB was under Sikhs and Dogras control. 1860 तक जीबी का जो कंट्रोल है सिख्स और डोगरास के पास आ चुका था। उसके बाद ट्रीटी ऑफ अमृतसर होती है और ट्रीटी ऑफ अमृतसर में जितना भी इलाका है कश्मीरी रॉयल्टी में आ गया। अब क्या हुआ कि 1860 और इसके बाद जो जीबी है वो लीगली डिफरेंट ट्रीटीज के जरिए, जिसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो ट्रीटी ऑफ अमृतसर है, उसके जरिए कश्मीर का पार्ट बन गया। अब हम देख, देखेंगे, चूंकि हमने इसको जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन एक शॉर्ट प्रेजेंटेशन बना रहे हैं, अगर हम इसका डिटेल्ड व्यू लें तो हम अपनी इंशाल्लाह क्लासेस में वो डिस्कस करेंगे। Events leading to dispute over Gilgit Baltistan status, कि कौन से इवेंट्स हैं जिसकी वजह से जो Gilgit Baltistan का स्टेटस है हमें डिस्प्यूट में लगता है। 1935 area of Kashmir and GB was leased to British Raj. अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, अगर हम कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री में जाएं तो 1935 में जो कश्मीर का पार्ट था, जितना भी कश्मीर है उसमें जीबी भी आता है, वो सारा चला ब्रिटिश जो है वो अपने लीज के ऊपर ले, ले लेते हैं, उसमें सिख और डोगरा से। उसके बाद tribal militias invaded Srinagar and at Uri forces were encountered. अब क्या हुआ कि जो कश्मीर से जो मिलिटी मिलिशियाज थे वो गए उधर लद्दाख वाली साइड पे, जो कि जम्मू एंड कश्मीर, वहां पे उड़ी के मुकाम के ऊपर इनकी फोर्सेस से लड़ाई लड़ाई हुई और फिर वहां पे उसके बाद फिर हम देखते हैं कि जितना भी ये इलाका है उसमें यूएन रेजोल्यूशंस में भी इसकी बात की जाती है। उसके बाद अगर हम स्पेसिफिकली जीबी की बात करते हैं तो जीबी में मेजर ब्राउन जो था एज ए पॉलिटिकल एजेंट काम कर रहा था और वहां की जो फोर्सेस हैं, स्काउट्स हैं, उनको वो लीड भी करता था। वो ब्रिटिश जो ब्रैस थी ऊपर वाली, उसमें उस टाइम उस टाइम पे जो आ, पाकिस्तान की मिलिट्री फोर्सेस थी उसको जो अपर हायरार्की थी वो ब्रिटिश फोर्सेस ब्रिटिश कमांड उसको करते थे। उसमें जो मेजर ब्राउन था वो स्पेसिफिकली जीबी में स्काउट्स को लीड करता था। वहां पे एक म्यूटनी प्लान की गई, उसको एग्जीक्यूट भी किया गया और महाराजा का जो गवर्नर था घनसारा सिंह, उसको वहां से आउस्ट किया गया और फिर उसको प्रोविजनल गवर्नमेंट वहां पे एस्टेब्लिश की गई। तो मेजर ब्राउन ने टेलीग्राम लिखा अब्दुल कयूम खान को और उसने वहाँ पे टेलीग्राम के ज़रिए उसको कहा कि आप यहाँ पे आकर प्रॉपरली जीबी को एनेक्स करें पाकिस्तान के साथ। लेकिन पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने उस टाइम उसको अनेक्स नहीं किया। उसके डिफरेंट उसके डिफरेंट प्रोस्पेक्ट्स हैं कि वो क्यों नहीं किया गया, क्योंकि जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है वो चाहती थी कि लद्दाख और जितना भी दूसरा पार्ट है, क्योंकि वो भी हम Kashmir का गिनते हैं तो उसको भी हम अपने साथ मिलाना चाहते थे और इस बेस के ऊपर हमारे डिफरेंट उसके साथ यूएन में रेजोल्यूशंस में भी मौजूद हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे evolution of GB rule self rule. Evolution कब आया उसका कि जीबी को प्रॉपरली अब एक अलहदा से Kashmir से अलहदा देखा जाने लगा। 1949 में कराची एग्रीमेंट होता है और एजे के सरेंडर कर देता है कि अब हम इसको एजे आज़ाद जम्मू एंड Kashmir अलहदा से एक टेरिटरी होगा और जीबी अलहदा से टेरिटरी होगा। क्यों? उसमें वो उनका जो मौकफ था वो ये था कल्चर और एक्सेसिबिलिटी। ना तो हमारा कल्चर इनके साथ मिलता है और ना इन, इनका इन, जो इन्फ्लुएंस है या इनकी ज्योग्राफिकल टोपोग्राफी है हमारे साथ लिंक अप होती है। तो इस बेस के ऊपर फिर एफसीआर लगाया गया, फ्रंटियर क्राइम रेगुलेशन ऑर्डर लगाया गया 1901 और जीबी को Kashmir से बिल्कुल अलहदा कर दिया गया। उसके बाद 1969 में नॉर्दर्न एरियाज एडवाइजरी काउंसिल बनती है और वो काउंसिल ही उसके बाद ये डिसाइड किया गया, जो एडवाइजरी काउंसिल है जिसको नाक का नाम दिया गया, वो इसको एडमिनिस्टर करेगी अपने लिहाज से। 1970 में नॉर्दर्न एरिया नॉर्थ एजेंसी बन जाती है और उसके तहत फाना को अख्तियार दिए जाते हैं गिलगित एजेंसी एंड बल्तिस्तान का, और federally federally administered northern areas का नाम दिया गया। 1974 में नॉर्दर्न एरियाज काउंसिल बन जाती है। वो एडवाइजरी काउंसिल से हट के वो नॉर्दर्न एरियाज काउंसिल का नाम दिया गया, क्योंकि अब जो भी काउंसिल है वो अख्तियारात काउंसिल के पास चले गए हैं, वो जिस लिहाज से भी लेजिस्लेशन करना चाहे, एडमिनिस्टर करना चाहे, वो अपने तौर पे कर सकती है। 1994 में नॉर्दर्न एरियाज लेजिस्लेटिव काउंसिल उसको प्रॉपर पावर्स दे दी गई कि अब आप लेजिस्लेशन भी डिफरेंट एरियाज में कर सकते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन चीजों का रेफरेंस हिस्ट्री में हमें मिलता तो है लेकिन इसकी इंप्लीमेंटेशन प्रॉपर नहीं मिलती। अब 28 में 1999 में क्या होता है कि supreme court of Pakistan order देती है कि सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर यहाँ पे राइट्स जो जो कि दूसरे प्रोविंस के लोगों के पास हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स वहां पे लोगों को दिए जाएं। तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट क्या करती है कि डिप्टी चीफ एग्जीक्यूटिव की एक पोजीशन वहां पे क्रिएट करती है काना मिनिस्ट्री के अंडर, जिसको फेडरल मिनिस्टर हेड करेगा।
और ये इसकी इसकी सरबराही में वो जितने भी रेगुलेशंस हैं, जितने भी दूसरे प्रोविंस के लोगों को राइट्स, जो कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स मिलते हैं, इनको भी दिए जाएं। अब GB empowerment and self government orders 2009 and 2018, अब इसके कुछ सैलिएंट फीचर्स हैं। ये ट्वेंटी दो हज़ार नौ में दो हज़ार अठारह में दिए, यहाँ पे एक ऑर्डर लागू किया गया और उसमें जो सैलिएंट फीचर्स हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं कि इसके तहत किस किस तरह से वहाँ पे लेजिस्लेशन हो सकेगी और जो जो भी राइट्स उनको देने देने हैं वो दिए जाएंगे। GB legislative assembly and council was created. उसके बाद introducing far reaching administrative, political, financial and judicial reforms in northern areas. In basically in orders में ये चीजें डिस्कस की गई और make laws on 61 subjects, इकसठ सब्जेक्ट्स के ऊपर लॉज बनाए जाएं, उनको प्रॉपरली वहां पे इंप्लीमेंट किया जाए। उसके अलावा जिस तरह से बाकी प्रोविंसेस में पब्लिक सर्विस कमीशंस हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, ऑडिटर जनरल है, वहां पे इनको एस्टेब्लिश किया जाए। अब हम देखते हैं यहाँ पे कि इसकी जियो स्ट्रेटजी की इंपॉर्टेंस क्या है। जब हमें इसकी जियो स्ट्रेटजी की इंपॉर्टेंस का पता चल जाएगा तो फिर हम इसकी implications को अच्छे तरीके से डिस्कस कर सकेंगे। अब ये देखें कि शक्सगम वैली 1963 में ये वाला जो एरिया है पाकिस्तान ने पहले ही चाइना को दे दिया। उसके अलावा ये अक्साई चीन ये भी पाकिस्तान ने चाइना को दे दिया, क्योंकि पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स थे कुछ हमारे यहाँ पे डिफेंस फोर्सेस के हवाले से, तो इनको ये पाकिस्तान को देना पड़ा उनको। अब हम देखें ये गिलगित एजेंसी और बल्तिस्तान ये प्रॉपरली पार्ट है पाकिस्तान का, इसको प्रोविंशियल स्टेटस देने की बात हो रही है। इसके साथ ये कश्मीर का पार्ट है। अब यहां पे देखा जाए कि एक तो यहां पे दियामीर बादशाह डैम बन रहा है, सी पैक के प्रोजेक्ट्स यहां पे लग रहे हैं, और जितने भी प्रोजेक्ट्स यहां पे लग रहे हैं इन बेस के ऊपर जितने भी हमारे दूसरे फेडरेटिंग यूनिट्स हैं वो आपस में यूनाइट होते हैं, ठीक है। उसके अलावा वखान वखान कॉरिडोर है अफगानिस्तान का, वो इसके साथ मिलता है, वो उस उसके जरिए हम सेंट्रल एशियन स्टेट्स तक जाते हैं, अफगानिस्तान, इंडिया, चाइना, ठीक है। ये सारे जो एरियाज हैं बेसिकली Gilgit Baltistan से मिलते हैं, इससे इसकी स्ट्रेटजी की इंपॉर्टेंस मजीद बढ़ जाती है। अब हम इसकी implications की बात करते हैं। जीबी को अगर हम प्रोविंस बनाते हैं इसकी External Implications क्या हो सकती हैं। सबसे पहले तो यह है कि हमारी कश्मीर जो कॉज है, हम बात करते हैं Kashmir cause की कि कश्मीर कश्मीर को एज ए ग्रेटर कश्मीर, उसमें Ladakh, Jammu and valley with Pakistan administrator Kashmir और इन सब को ग्रेटर कश्मीर का नाम हम देते हैं। अगर हम जीबी को प्रोविंस बना देते हैं तो फिर हमारी Kashmir cause इफेक्ट होती है, क्योंकि हमारे यूएन की रेजोल्यूशन जो है वो सारी इसके ऊपर है। उसके अलावा अगर हम बात करें कि चाइना के साथ हमारे रिलेशंस की, 2015 से ही चाइना जो है वो बात कर रहा है कि जीबी को कोई लीगल स्टेटस दो आप, ताकि जो हमारे सीपैक के प्रोजेक्ट्स हैं, एक तो उन, उनके ऊपर इफेक्टिवली हम काम कर सकें, जो हमारे डैम्स वगैरह डैम वगैरह बन रहे हैं वहाँ पे, उसके ऊपर काम हो सके, क्योंकि चाइना के ऊपर भी जो External प्रेशर यूएस की तरफ से, ब्रिटेन की तरफ से प्रेशर है। और इसकी मैं ऊपर ये भी एक बात करता हूँ, 2017 में ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी एक रेजोल्यूशन पास हुई थी कि जीबी एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, तो चाइना वहां पे काम कैसे कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह से पाकिस्तान के जो रिलेशंस हैं अमेरिका के साथ और ब्रिटेन के साथ साथ भी बेटर हो सकते हैं। Imbalance relations with US and Britain, इसका डायरेक्टली हमने लिंक कर दिया कि चाइना अगर इसको प्रॉपर डेवलपमेंट करता है यहाँ पे, तो हमारे, क्योंकि यहाँ पे हमने अभी तक इसको डिस्प्यूटेड टेरिटरी हम कंसिडर करते हैं, क्योंकि 2019 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो अटॉर्नी जनरल हैं वो ये स्टेटमेंट दे चुके हैं कि जो Gilgit Baltistan है वो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। उसके अलावा पैलेस्टाइन कॉज, पैलेस्टाइन के ऊपर भी जो पैलेस्टाइन को हम देखते हैं कि वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट होनी चाहिए, तो अगर हम जीबी को पार्ट अपना बना देते हैं, एक तो यह कि हमारी Kashmir cause इफेक्ट होती है, तो फिर हम पैलेस्टाइन के ऊपर बात नहीं कर सकते, क्योंकि वहां पे इसराइल भी यही कर रहा है कि उसको अनेक्स कर रहा है अपने साथ, वो मतलब एक प्रॉपर एक स्टेट अपने स्टेट के साथ उसको मिला रहा है। उसके अलावा जियो स्ट्रेटजिक इम्प्लीकेशंस हैं इंडिया के साथ हमारी, इंडिया भी यूएन रेजोल्यूशंस को उठा के लेके जा सकता है कि एक तरफ तो हम बात करते हैं जी कि कश्मीर का मसला हल किया जाए, दूसरी तरफ हम ये कहते हैं जी जीबी पाकिस्तान का पार्ट बन गया, तो फिर इंडिया भी ये कह सकता है कि हमने भी आर्टिकल 37, 370, 35 ए अगर रिवोक किया है तो हमने उसको यूनियन टेरिटरी का पार्ट बना लिया, तो हम यहाँ पे कहाँ गलती कर रहे हैं। अगर पाकिस्तान इसको प्रोविंशियल स्टेटस दे देता है तो एटीन्थ अमेंडमेंट के तहत पाकिस्तान इसको एक ऑटोनोमस बॉडी बनाएगा। लेकिन इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने आर्टिकल 370 और 35 ए अगर रिवोक किया है, उन्होंने इसको यूनियन टेरिटरी में शामिल किया है। तो इससे ये होगा कि ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान उनको ज्यादा दे रहा है, इंडिया नहीं दे रहा, क्योंकि इंडिया ने उसको अपनी यूनियन टेरिटरी में शामिल किया, उसको अलहदा से स्टेटस कोई नहीं दिया हुआ। हम इसको जब अलहदा से स्टेटस देंगे तो हमारी एटीन्थ अमेंडमेंट इसको वैसे भी स्ट्रेंथन कर देती है। Termination of Indian hybrid warfare, जो वहां की पॉपुलस है उनको प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स मिलेंगे, तो फिर जो इंडिया है वो ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात नहीं कर सकेगा और इसी तरीके से वहां पे डेवलपमेंट भी शुरू हो जाएगी।
नेक्स्ट हम देखें Internal Implications. Internal Pakistan के के ऊपर क्या पाकिस्तान क्या क्या चीज़ें डेवलप कर सकता है, किस तरह से पाकिस्तान में खुशहाली आ सकती है और पाकिस्तान को किन किन चैलेंजेस का सामना हो सकता है। सबसे पहली बात यह है कि यहाँ पे जो टूरिज्म इंडस्ट्री है हमारी वो प्रमोट होगी। उसके अलावा मिनरल एंड सोर्स एक्सट्रैक्शन होगी। अगर पाकिस्तान इसको पार्ट बना लेता है, कॉन्स्टिट्यूशनली पार्ट बन जाएगा, फिर हम यहाँ पे जितने भी मिनरल्स हैं उनको भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जब हमारा पार्ट वो नहीं है तो हम इसको लीगली वहाँ पे किसी भी चीज़ को छेड़ नहीं सकते, क्योंकि ये ट्रीटीज़ में भी लिखा हुआ है। उसके अलावा जो हमारा सी पैक है वो लीगलाइज हो जाएगा, कोई भी दूसरी पावर जो है पाकिस्तान को कह नहीं सकेगी। अब अमेरिका भी यही बात करता है और ब्रिटेन भी यही बात करता है कि जी जीबी से जितने भी सी पैक के प्रोजेक्ट्स हैं वो वहाँ से इनिशिएट हो रहे हैं, तो आप इनिशिएट किस किस बेस के ऊपर कर रहे हैं। इसी तरीके से फिर अगर इंडिया डैम्स बना रहा है कश्मीर में तो इंडिया भी बात कर सकता है ये। तो इसलिए हमें इसको पार्ट बना, अगर हम बनाते हैं तो सी पैक हमारा मज़ीद जो है वो ज़्यादा प्रोग्रेशन में आ जाएगा। डेमोग्राफी एंड गवर्नेंस चैलेंजेस, अब अगर पार्ट बन जाता है जितने भी वहाँ पे गवर्नेंस के चैलेंजेस हैं, एक पूरा एक प्रॉपर स्ट्रक्चर बन जाएगा तो हमारा गवर्नेंस का रूल वहाँ पे बेहतर हो जाएगा और जो वहाँ पे लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा तो वो वाली चीज़ें वहाँ पे प्रॉपर कोर्ट्स फंक्शन करेंगी। अब जो ये वाला पॉइंट है एनएफसी वाला, इमरान खान साहब ने बात की कि एनएफसी अवार्ड से जितने भी दूसरे प्रोविंसेस हैं वो जीबी के लिए उनका बजट काटा जाएगा। अच्छा, अगर जीबी को हम वो वाला देते हैं तो जितनी भी ग्रीवेंसेस हैं दूसरे प्रोविंसेस की, स्पेसिफिकली बलोचिस्तान इंसर्जेंसी, वो बढ़ना शुरू हो जाएगी, क्योंकि बलोचिस्तान के ऊपर तो हमारा बजट वैसे ही कम लग रहा है, वहाँ पे तो गुर्बत और पहले ही ज़्यादा है, वहाँ की जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है या दूसरे जो डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट्स हैं वो वैसे भी कम लगते हैं, तो फिर इस चीज़ का हमारे ऊपर इम्पैक्ट नेगेटिवली पड़ सकता है। Aid to new provinces in Pakistan, Pakistan में जितने भी दूसरे प्रोविंसेस हैं लाइक साउथ पंजाब का प्रोविंस जो है और जो दूसरे और कुछ लोग बात करते हैं कि उनको भी हमें प्रोविंस नया बनाना पड़ेगा। Building of dams and legality, तो अगर हम डैम वहाँ पे बनाते हैं तो कल कला को हमें कोई बंदा कह नहीं सकता, मतलब कोई भी External जो दूसरी स्टेट्स हैं वो बात नहीं कर सकती हमारी डैम्स की लीगैलिटी के ऊपर। और सबसे बड़ी बात जो इक्वल कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स मिल जाएंगे वहाँ के लोगों को और वो भी इन चीज़ों को एंजॉय कर सकते हैं जिस तरह से दूसरे प्रोविंसेस के लोग करते हैं। तो एजुकेशनली और सोशियो इकोनॉमिक वहाँ पे डेवलपमेंट होगी, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे आ सकती हैं। That's all for today, thank you very much.